पीएनपी के द्वारा डीएलएड 2019 बैच के द्वितीय सेमेस्टर के रिजल्ट वेबसाइट पर अवेलेबल करा दिए गए हैं। आप स्क्रीन पर official website U P D L Ed info dot in देख पा रहे होंगे। इस वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर नीचे आपको एक लिंक दिया गया है, डीएलएड 2019 सेकेंड सेमेस्टर नवंबर 2020, ठीक है। इस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपसे कुछ क्रेडेंशियल्स आपसे पूछी जाएंगी, जैसे कि आपका रोल नंबर यहाँ आप फिल कर देंगे। उसके बाद से नीचे आप अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देंगे। उसके बाद से नीचे दिए गए सर्च बटन पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका नाम, रोल नंबर और सारी डिटेल आ जाएंगी। रोल नंबर पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। अब देखिए, बात कर लेते हैं कि प्रतिशत कैसे निकालना है आपको आपके रिजल्ट का। तो यहाँ पर सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं जिनको आपको समझना जरूरी है। यहाँ पर देखिए, ऊपर लिखा गया है एक्सटर्नल मार्क्स, ठीक है। ये एक्सटर्नल मार्क्स ऐसे होते हैं जो कि आपकी लिखित परीक्षा आयोजित की जाती है उसमें आपके द्वारा प्राप्त किया गया है। और यहाँ पर लिखा गया है इंटरनल मार्क्स। इंटरनल मार्क्स ऐसे होते हैं जो कि आपके कॉलेज के माध्यम से दिया जाता है, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर जो एक्सटर्नल में निन्यानवे नंबर लिखा गया है, ये जो इंटर्नशिप एक महीने की होती है उसके द्वारा जो वहाँ के प्राचार्य के द्वारा नंबर दिया जाता है वो नंबर होता है। और यहाँ पर जो इंटरनल वाले में निन्यानवे लिखा गया है ये वो मार्क होता है जो आपके कॉलेज में जो वाइवा कंडक्ट कराई जाती है उसके मार्क्स होते हैं, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि कैसे क्या करना है। सबसे पहले आप एक्सटर्नल मार्क्स वाले कॉलम के सभी मार्क्स को जोड़ देंगे, ठीक है। ऊपर से लेकर नीचे तक सभी मार्क्स को जोड़ देंगे। इसी प्रकार से जितना उसमें पूरा टोटल आएगा उसमें इन सभी को इंटरनल वाले सभी मार्क्स को जोड़ देंगे, ठीक है। ऊपर से नीचे सभी मार्क्स को जोड़ देंगे, इंटरनल वाले और एक्सटर्नल वाले दोनों को जोड़ करके जितना भी योग आएगा, जैसे कि मान लीजिए दोनों को जोड़ करके अगर 720 नंबर आता है, ठीक है, तो इसमें आपको सिंपली 8 से भाग दे देना है। केवल 8 से आप भाग दे देंगे। जैसे ही आप 8 से भाग देंगे तो देखिए आठ नवा बहत्तर और एक जीरो उतर जाएगा, यानी कि 90% अंक इस अभ्यर्थी के द्वारा इस रिजल्ट में पाया गया है। यहाँ पर मैं बता दूं कि जो 720 मैंने लिया था ऐसे ही रैंडमली लिया है, मैंने इसको जोड़ा नहीं है। तो आप अपने अनुसार जोड़ करके और जो भी आएगा उसमें 8 से भाग दे देंगे। जितना भी डिजिट्स आएंगे, जितने भी प्रतिशत आएंगे वो आपके द्वितीय सेमेस्टर में उतने प्रतिशत अंक आपके द्वारा प्राप्त किए गए हैं। और सभी सफल अभ्यर्थियों को Career Bit की पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। यहाँ पर एक और विषय पर चर्चा करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप लोग के कमेंट्स के माध्यम से बहुत प्रश्न आ रहे हैं कि जिनकी बैक लगी है उनका क्या होगा। देखिए, बैक के बाद भी बहुत से अभ्यर्थी अपने रिजल्ट की फिर से रीचेकिंग की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर पीएनपी के द्वारा ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं है कि आप अपने कापियों को फिर से रीचेकिंग करवा पाएँ। हालांकि पीएनपी के द्वारा स्क्रूटनी का प्रोसेस जरूर अपनाया जाता है, लेकिन उसमें कापियों की चेकिंग नहीं होती है, सिर्फ उसकी रिकाउंटिंग की जाती है। यानी कि जो कापी चेक हुई है, अगर उसके मूल्यांकन के समय जो अंक दिए गए हैं उनके जोड़ने में अगर कोई गड़बड़ी हो गई है तो फिर उसको सही करके पीएनपी आपको आपका रिजल्ट संशोधित करके दे देती है। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनको थोड़ा भी डाउट लग रहा है कि उनके अच्छे पेपर गए थे और काउंटिंग मिस्टेक की वजह से उनका फेल हुआ है, तो वो सभी स्क्रूटनी का प्रोसेस जब पीएनपी के द्वारा सेकंड सेमेस्टर के लिए प्रारंभ किया जाएगा, उस समय आप अपना स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं और अगर उसमें आपके नंबर बढ़ जाते हैं तो आपका फिर से पास शो होने लगेगा। यहाँ पर मैं बता दूं कि स्क्रूटनी के लिए कौन-कौन से एलिजिबल हैं। देखिए, ऐसे अभ्यर्थी जिनका सब्जेक्ट बैक लगा है, यानी कि अधिकतम दो सब्जेक्ट में बैक लगा है या फिर सेमेस्टर बैक लगा है, यानी तीन या फिर तीन से ज़्यादा सब्जेक्ट्स में बैक लगा है, तो वो सभी स्क्रूटनी के लिए पात्र होते हैं आवेदन करने के लिए। देखिए, अगर आपके दो सब्जेक्ट्स में बैक लगे हैं तो उस कंडीशन में आप सौ रुपये प्रति सब्जेक्ट के हिसाब से पेमेंट करेंगे अपने कॉलेज में और वो स्क्रूटनी का फॉर्म भर देते हैं। और जिनका सेमेस्टर बैक लगा है, देखिए अगर तीन सब्जेक्ट्स में बैक लगे हैं तो उस कंडीशन में अगर आप स्क्रूटनी के लिए आवेदन करते हैं और एक भी पेपर आपका क्लियर हो जाता है, यानी कि दो सब्जेक्ट में बैक बची क्योंकि एक पेपर स्क्रूटनी में क्लियर हो गया, तीन पेपर बैक के कंडीशन में मैं बता रहा हूं, तो उस कंडीशन में अगर आपका एक पेपर क्लियर हो गया और दो सब्जेक्ट में बैक रह गया तो आपका सेमेस्टर बैक बच जाएगा। तो इस कंडीशन में आप देखेंगे कि जितने भी अभ्यर्थी सेमेस्टर बैक से संबंधित हैं वो सभी स्क्रूटनी के लिए जरूर आवेदन करें। अगर एक भी सब्जेक्ट में आपका नंबर बढ़ गया और आप पास हो गए तो आपका सेमेस्टर बैक बच जाएगा, यानी कि छः महीने या फिर साल भर का जो वक्त आपका बर्बाद होगा वो बर्बाद होने से बच जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे अभ्यर्थियों के ये भी कमेंट आ रहे हैं कि जिनकी बैक लगी है क्या प्रथम सेमेस्टर के सारे पेपर देने होंगे। यहाँ पर पीएनपी के द्वारा एक फ़ोन कॉल के माध्यम से पीएनपी सचिव के द्वारा एक अभ्यर्थी को ये सभी चीज़ें क्लियर की गई थी और उन्होंने ये स्पष्ट कहा था कि जो 19 बैच का प्रमोशन हुआ है प्रथम सेमेस्टर में वो सशर्त किया गया है। इसका मतलब जैसे कि आप 18 बैच में देखे होंगे जिनकी भी एक सब्जेक्ट में बैक लगी थी उनको तृतीय सेमेस्टर में पीएनपी के द्वारा प्रमोट नहीं किया गया था। वही नियम 19 बैच के लिए भी अपनाया जा रहा है, जिनकी भी एक सब्जेक्ट में बैक लगी उनका प्रथम सेमेस्टर का प्रमोशन रद्द करने की बात पीएनपी सचिव के द्वारा कही गई थी। हालांकि अभी इसके बारे में कोई भी लिखित दस्तावेज नहीं है। पीएनपी जल्द ही इसके बारे में कुछ ठोस कदम उठा सकती है और इसके संदर्भ में क्या कुछ उनको एक्शन लेना है इसके बारे में रिटर्न फॉर्म में आपको सभी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। तो उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। और साथ ही डीएलएड 2018 बैच और सभी बैचेज के बैक पेपर के रिजल्ट की घोषणा हो चुकी है। 19 बैच और 17 बैच का जो रिजल्ट है U P D L Ed info dot in पर देखा जाएगा और 18 बैच और 15 बैच 13 बैच का जो रिजल्ट है वह B T C exam dot in website पर देखने को मिलेगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।